Hi everyone, welcome back to Diksha's Education Hub. तो हम अपने चैप्टर नंबर थ्री को ही आज कंटिन्यू करेंगे and it is about classification. Classification को आप वर्गीकरण भी कहते हो। तो कैसे हमने क्लासीफाई करा ऑर्गेनिजम्स को? लास्ट लेक्चर में हमने देखे थे two kingdom classification, three kingdom classification, four kingdom classification and finally five kingdom classification. ये जो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन था ये किसने दिया था? ये दिया था आर एच विटेकर ने। कब दिया था? तो इन नाइनटीन सिक्सटी नाइन। अब इसमें पांच किंगडम्स हमें पढ़ने हैं। यहाँ पे सीक्वेंस क्या रहेगा? जो सबसे ओल्ड स्टाइल का जो ऑर्गेनिज्म है वहाँ से चलेंगे और सबसे एडवांस फॉर्म जो मिलेंगी वहाँ तक हम जाएंगे। तो सबसे पहले आज हम पढ़ेंगे किंगडम मोनेरा के बारे में। ये चार्ट हम बाद में देखेंगे, पर पहले किंगडम मोनेरा के फीचर्स देख लेते हैं। तो सबसे पहला फीचर है कि ये माइक्रोस्कोपिक होते हैं, यानी कि बिल्कुल सूक्ष्म होते हैं, छोटे साइज़ के होते हैं, बिना माइक्रोस्कोप के दिखाई भी नहीं देते। दूसरा फीचर रहेगा कि ये प्रोकैरियोटिक होते हैं। प्रोकैरियोटिक का क्या मतलब हमने देखा था कि या तो न्यूक्लियस बहुत ही प्रिमिटिव होगा, बहुत ही ओल्ड स्टाइल का होगा, वेल डिफाइन नहीं होगा, और या फिर एब्सेंट ही हो सकता है, या कि यानी कि सेल के अंदर प्रेजेंट ही नहीं होगा, एब्सेंट भी हो सकता है। और जो न्यूक्लियस होता है well defined, that is absent. तो अगेन जो ऑर्गेनेल्स हमने पढ़े थे सेल के अंदर, माइटोकॉन्ड्रिया, लाइसोसोम, वो सब एब्सेंट होते हैं आपके किंगडम मोनेरा के सेल्स के अंदर। एंड सेल वॉल जो है वो प्रेजेंट भी हो सकती है, एब्सेंट भी हो सकती है। ऑर्गेनिज्म जो है वो ऑटोट्रॉफिक, ऑटोट्रॉफिक का क्या मतलब देखा था, स्वपोषी भी हो सकते हैं, एंड दूसरा केस हेट्रोट्रॉफिक यानी कि परपोषी भी हो सकते हैं। ठीक है, तो दोनों टाइप्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी आपको। एग्जाम्पल अगर देखें तो बैक्टीरिया आ गया, ब्लू ग्रीन एल्गी आ गया आपका, बैक्टीरिया यानी कि जीवाणु आ गए। जीवाणु में हमने देखा था कि येस इसकी जो भित्ति होती है, सेल वॉल होती है, वो प्रेजेंट होती है। और सेल वॉल को क्या बोला था, किस चीज़ की बनी होती है, तो it is made up of peptidoglycan, ठीक है, इसकी बनी होती है। दूसरा आ जाता है आपका blue green algae. Blue green algae की अगर बात करें तो मतलब आपकी नीली हरी शैवाल जो होती है वो रहेगी यहाँ पे, ब्लू ग्रीन एल्गी। और ये ऑटोट्रॉफिक होती है, यानी कि अपना खाना खुद बनाती है, स्वपोषी होती है। तीसरा एग्जाम्पल आ जाएगा एनाबियाना। एनाबियाना जो धान के खेत होते हैं ना आपके, वहाँ पे ये अवेलेबल होता है, नाइट्रोजन को फिक्स कर रहा होता है, क्योंकि हमारा जो एटमॉस्फेयर है वहाँ पे नाइट्रोजन प्रेजेंट होती है और उस नाइट्रोजन को फिक्स करने का काम किसका रहता है, एनाबियाना का रहता है। फिर आता है देन माइकोप्लाज्म। माइकोप्लाज्म में कोई भी भित्ति प्रेजेंट नहीं होती, no cell wall present in mycoplasm. तो हमने बोला था ना कि जो भित्ति होती है वो प्रेजेंट भी हो सकती है या फिर एब्सेंट भी हो सकती है। सेल वॉल यहाँ पे प्रेजेंट भी हो सकती है, एब्सेंट भी हो सकती है, तो दोनों केसेस थे। अब मोनेरा की क्लासिफिकेशन अगर आप देखोगे तो दो टाइप्स के हैं। जैसे पहली आ जाती है you bacteria. You bacteria को हिंदी में भी आप you bacteria ही कहोगे। यहाँ पे यू का मतलब होता है ट्रू, यानी कि ट्रू बैक्टीरिया है। जो भी एक बैक्टीरिया के अंदर फीचर्स होने चाहिए वो सारे होते हैं इसके अंदर। देन आता है आर्के बैक्टीरिया। आर्के जो शब्द होता है ना, ये भी प्रिमिटिव के लिए यूज़ करा जाता है और साथ में वो चीज़ बड़ी एंटिक होती है, ठीक है, एंटिक हो सकती है, मतलब काफ़ी यूनिक उसके आपको फीचर्स मिल सकते हैं, that is your archaebacteria. और वहीं पे दूसरी you bacteria की अगर देखें तो इसकी हम क्लासिफिकेशन वर्गीकरण और भी कर सकते हैं, जैसे कि कुछ बैक्टीरिया परपोषी होंगे, यानी कि अपने खाने के लिए दूसरों पे डिपेंड रहेंगे, एंड एक हो सकता है ऑटोट्रॉफिक, यानी कि वो रहेंगे स्वपोषी, यानी कि वो अपने खाने के लिए दूसरों पे डिपेंड नहीं है, वो खुद अपना खाना मैन्युफैक्चर करते हैं। ऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया की अगर बात करें तो ये दो तरह के मिल जाएंगे आपको, जैसे कि कीमो ऑटोट्रॉफ यानी कि रासायनिक, रासायनिक स्वपोषी, ठीक है, रासायनिक स्वपोषी यानी कि रसायन पदार्थों का यूज़ करके, केमिकल सब्सटेंसेस का यूज़ करके ये अपना खाना मैन्युफैक्चर करते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे सल्फर बैक्टीरिया आपके आ जाएंगे। आपने देखा होगा एक पीरियोडिक टेबल होता है कुछ इस तरह से, उसमें सोलह नंबर पे एक एलिमेंट आता है आपका, दैट इज सल्फर, वही है ये। देन आता है फोटो ऑटोट्रॉफ। नाउ फोटो का मीनिंग देखो, फोटो का मतलब होता है लाइट, और दूसरा ऑटोट्रॉफ यानी कि प्रकाश स्वपोषी। प्रकाश स्वपोषी का मतलब है कि अपना खाना बनाएंगे तो, पर उसके लिए क्या चीज़ होनी चाहिए, वहाँ पे लाइट प्रेजेंट होनी चाहिए, मतलब इन शॉर्ट फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण जिसको हमने बोला था, उस प्रोसेस से ये मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। एग्जाम्पल आ जाएगा यहाँ पे, that is cyanobacteria. Blue green algae का ही दूसरा नाम है साइनोबैक्टीरिया। जो ब्लू ग्रीन एल्गी पढ़ी ना अभी पीछे, जिसमें हमने लिखा था कि ये ऑटोट्रॉफिक होती है, ऑटोट्रॉफिक में भी कौन सी फॉर्म होती है, तो ऑटो फोटो ऑटोट्रॉफिक होती है, यानी कि लाइट की प्रेजेंस में अपना खाना बनाती है। उसके बाद आर्के बैक्टीरिया की अगर बात करें तो यहाँ पे आ जाएंगे हेलोफाइल्स। अब ना साइंस के अंदर हेलो वर्ड जब भी यूज़ होगा, मेजॉरिटी ऑफ द टाइम आप सॉल्टी कंडीशन की बात कर रहे होंगे, यानी कि नमकीन एरिया की बातचीत हो रही होगी, वहाँ पे हेलो लग जाता है। जैसे आगे चल के हम पढ़ेंगे हेलोफाइट, तो हेलोफाइट जब भी आएगा, हेलो का मतलब सॉल्टी कंडीशन है एंड फाइट मतलब प्लांट की बात हो रही है, तो ऐसे प्लांट जो सॉल्ट वाली कंडीशन में रह लेते हैं। तो उसी तरह से जैसे कि मैंने आपको बताया आर्के बैक्टीरिया नाम में ही क्या है, आर्के। आर्के जो होता है ये कोई पुरानी चीज़ को रिप्रेजेंट करता है, प्रिमिटिव चीज़ को रिप्रेजेंट करता है, या फिर उस चीज़ के बारे में कोई चीज़ एंटीक होती है, कुछ खास होती है, यूनिक होती है, स्पेशल होती है। तो हेलोफाइल देखो ऐसे बैक्टीरिया हैं ये जो सॉल्ट वाली कंडीशन में रह लेते हैं, तो अगर सॉल्ट वाली कंडीशन में कोई बैक्टीरिया रह पा रहा है तो that is very unique about that. फिर आते हैं आपके थर्मो एसिडोफाइल। थर्मो, थर्मो यानी कि टेम्परेचर, यानी कि तापमान की बात हो रही है, और एसिडो एसिडिक कंडीशन की बात हो रही है, ठीक है, जिसकी पीएच सात से नीचे की रहेगी। एंड एसिडोफाइल्स बैक्टीरिया की बात हो रही है, तो ऐसे बैक्टीरिया जो हॉट स्प्रिंग वगैरह में भी सर्वाइव कर लेते हैं। हमें हम हॉट स्प्रिंग के नीचे कोई रख देगा, टेम्परेचर मान लो सिक्सटी डिग्री तक जा रहा था, सिक्सटी भी छोड़ो, सिक्सटी पे तो हम फिर टॉलरेट कर जाएंगे, पर अगर बॉयल ही हो रहा होगा वो तो फिर कैसे टॉलरेट करेंगे, उस केस में हमारी तो डेथ ही हो जाएगी ना। But in case of thermo acidophile जो बैक्टीरिया होते हैं वो सर्वाइव कर जाते हैं।
फिर आते हैं आपके मिथेनोजेंस। मीथेनो, मिथेनो की बात हो रही है, यानी कि सी एच फोर की बात हो रही है, मीथेन गैस की बात हो रही है। तो ऐसे बैक्टीरिया जो दलदली क्षेत्रों में यानी कि मार्शी क्षेत्रों में सर्वाइव कर जाते हैं उनको हम बोल देते हैं मिथेनोजेंस। तो ये थी आपकी मोनेरा की क्लासिफिकेशन। ये सारी चीज़ें तो हम ऐसे ही देख लेते हैं कि ये फर्दर टाइप होती हैं। इनमें आपको दो याद रखनी है कि जो you bacteria था ना वो दो तरह का हो सकता है। एक होते हैं कॉकाई, कॉकाई जो होते हैं वो कुछ ऐसे होते हैं स्फेरिकल शेप के होते हैं। एक होते हैं बेसिलाई, सम सॉर्ट ऑफ ये आपके रॉड शेप के होंगे। तो बैक्टीरिया की शेप के बेसिस पे ये नाम दे दिए गए, ठीक है। अब कुछ जो बैक्टीरिया हैं उनके अंदर पेप्टाइडोग्लाइकन प्रेजेंट होता है, जो cell वॉल होती है वो पेप्टाइडोग्लाइकन की बनी होती है, उनको हम बोल देते हैं ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया। यानी कि ऐसी बैक्टीरिया जिनके बाहर पेप्टाइडोग्लाइकन प्रेजेंट होगा तो प्रेजेंस क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, कोई चीज़ पॉजिटिव हो रही है, तो इसको बोल देते हैं ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया। वैसे ही कुछ एक बैक्टीरिया ऐसे भी होंगे जिनमें लिपोपॉलीसेकेराइड की cell वॉल, cell वॉल होगी, यानी कि lipid plus polysaccharide plus sugars present होंगे, तो उनकी जो भित्ति होगी वो लिपोपॉलीसेकेराइड्स की बनी होती है, तो इसलिए इनको बोल दिया जाता है ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया। अगर डिफरेंस आपको देखना हो gram positive and gram negative के बीच में तो देख लेते हैं। फर्स्टली ग्राम पॉजिटिव के फीचर देखेंगे, देन नेगेटिव को कंपेयर कर लेंगे। सबसे पहले तो भित्ति के बेसिस पे, तो अगर भित्ति के बेसिस पे देखोगे आप ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया को तो ये सिंगल लेयर्ड होता है और जो इनकी पेप्टाइडोग्लाइकन की cell वॉल होती है वो काफ़ी स्मूथ होती है। थिकनेस देखोगे cell वॉल की तो वो ट्वेंटी टू एटी नैनोमीटर्स तक रहती है एंड पेप्टाइडोग्लाइकन लेयर जो होती है वो काफ़ी थिक होती है, ऑल्सो मल्टी लेयर्ड भी हो सकती है। तो क्या हो सकता है, मल्टी लेयर्ड भी हो सकती है। जो पेप्टाइडोग्लाइकन प्रेजेंट है वो एक लेयर ये होगी, दूसरी लेयर ये होगी, तो अंदर सेल जो था एक तो इसकी ये वाली थी अंदर वाली लेयर, ये तो पतली थी, पर बाहर से जो पेप्टाइडोग्लाइकन है वो थिक भी हो सकता है, there is possibility. Teichoic acid जो होता है वो आपके ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया में प्रेजेंट होता है। लिपोपॉलीसेकेराइड तो यहाँ पे एब्सेंट हो जाता है। आउटर मेम्ब्रेन यहाँ पे प्रेजेंट नहीं होती क्योंकि बाहर क्या लगा हुआ है, पेप्टाइडोग्लाइकन, ठीक है, ग्लाइकोकैलिक्स भी बोल देते हैं। काफ़ी आपने एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस देखी होगी, न्यूज़ में आती रहती है आर्टिकल ए एम आर का, तो वो चीज़ जो होती है वो यहाँ पे आउटर मेम्ब्रेन जो होती है वो यहाँ पे प्रेजेंट नहीं होती। लिपिड कंटेंट जो होता है बहुत कम होता है, जबकि उधर जाएंगे ग्राम नेगेटिव में तो आपको लिपिड कंटेंट काफ़ी ज़्यादा मिलेगा। क्यों? क्योंकि इनकी तो cell वॉल में ही लिपोपॉलीसेकेराइड पड़े होंगे। अगर रेजिस्टेंस देखें एंटीबायोटिक के लिए तो ये ससेप्टेबल होते हैं एंटीबायोटिक के लिए, यानी कि एंटीबायोटिक्स का इम्पैक्ट इनके ऊपर पड़ जाता है, ठीक है, इनके ऊपर पड़ जाता है। नाउ ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया को अगर देखोगे तो ये डबल लेयर्ड cell वॉल होती है, इनकी जो भित्ति होती है वो डबल लेयर्ड होती है।
एंड एट टू टेन नैनोमीटर तक ये थिकनेस एक्सटेंड कर सकती है सेल वॉल की। काफ़ी पतली होती है इनकी पेप्टाइडोग्लाइकन की लेयर और एक ही लेयर होती है, जबकि ग्राम पॉजिटिव में देखा मल्टी लेयर थी। एंड टेकोइक एसिड जो होता है वो यहाँ पे एब्सेंट होता है ग्राम नेगेटिव के केस में। पॉलीसेकेराइड यहाँ पे प्रेजेंट है, लिपोपॉलीसेकेराइड, इनकी जो सेल वॉल है वो लिपोपॉलीसेकेराइड की बन रखी है और जो आउट आउटर मोस्ट मेम्ब्रेन है वो ज़्यादातर प्रेजेंट ही होगी। लिपिड कंटेंट जो रहेगा वो ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट रहेगा। बहुत सारे ऐसे ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया होते हैं जो कि रेजिस्टेंट होते हैं टुवर्ड एंटीबायोटिक्स, तो ये एंटीबायोटिक्स को लेके रेजिस्टेंट होते हैं। तो ग्राम नेगेटिव की कुछ ऐसी इमेज दिखेगी आपको, ग्राम पॉजिटिव की ऐसी। ये देखो पेप्टाइडोग्लाइकन की आपको मल्टी लेयर्स मिलेंगी, जबकि ग्राम नेगेटिव के केस में हमने बोला लिपोपॉलीसेकेराइड प्रेजेंट होता है और पेप्टाइडोग्लाइकन की एक ही लेयर प्रेजेंट होती है। You can see here. तो इस तरह से डिफरेंसेस रहेंगे आपके। उसके बाद ये क्लासिफिकेशन हमने देख ली, न्यूट्रिशन के बेसिस पे बताई हुई है। तो एक बार दोबारा देख लो, ऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया भी हो सकते हैं, यानी कि स्वपोषी बैक्टीरिया। स्वपोषी का मतलब है कि अपना खाना खुद बनाएंगे, एंड हेट्रोट्रॉफिक का मतलब है दैट इज परपोषी, ठीक है, परपोषी हेट्रोट्रॉफिक। यहाँ पे आता है फोटोट्रॉफिक बैक्टीरिया, यानी कि ऐसे ऑर्गेनिजम्स या ऐसे बैक्टीरिया जो लाइट की प्रेजेंस में अपना खाना बना रहे थे। अभी एग्जाम्पल देखा आपने ब्लू ग्रीन एल्गी। फिर आए कीमो ऑटोट्रॉफिक। कीमो ऑटोट्रॉफिक यानी कि रासायनिक रासायनिक स्वपोषी, स्वपोषी, ठीक है। तो कीमो ऑटोट्रॉफिक में आपने एग्जाम्पल देख लिया, दैट इज सल्फर बैक्टीरिया. उसके बाद हेट्रोट्रॉफिक बैक्टीरिया की बात करें तो हेट्रोट्रॉफिक जो होते हैं आपके वो रहते हैं परपोषी, यानी कि दूसरों के ऊपर खाने के लिए डिपेंडेंट होते हैं। सबसे पहला आएगा पैरासिटिक बैक्टीरिया। पैरासिटिक बैक्टीरिया की अगर बात करेंगे तो इनको परजीवी भी कहते हैं। परजीवी, परजीवी यानी कि जैसे आपने जुएं देखी होंगी, ठीक है, जुएं जो होती हैं वो सिर के ऊपर बैठी होती हैं, ठीक है, और सिर के ऊपर से अपना न्यूट्रिशन लेती रहती हैं, तभी तो खारिश हो रही होती है बार बार, क्योंकि ये अपना जो इनका दांत होता है उसको डालते रहते हैं स्किन के अंदर, और वहाँ से जो प्रोटोप्लाज्म होता है, प्रोटोप्लाज्म यानी कि सेल वाला एक ऐसा हिस्सा जहाँ पे हम साइटोप्लाज्म यानी कि द्रव्य और दूसरा न्यूक्लियस की बात करते हैं, यानी कि आपका नाभिक, इन दो चीज़ों की जब बात करते हैं तो ये इन चीज़ों से ये क्या करते हैं, अपना नरिशमेंट एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। फिर आती है सैप्रोफिटिक। सैप्रोफिटिक जो होती है इसको मृतोपजीविक, मृतोपजीविक जीवाणु भी कहते हैं, ठीक है, मृतोपजीविक पोषी भी कहते हैं, मतलब डेड एंड डिके मैटर पे ये ग्रो करते हैं। डेड एंड डिके, सड़ा पड़ा जो खाना पड़ा होता है ना उसके ऊपर ये ग्रो कर जाते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है सिम्बायोटिक बैक्टीरिया। सिम्बायोटिक बैक्टीरिया में क्या होता है कि एक दूसरे की एसोसिएशन में रहेंगे। एक दूसरे की एसोसिएशन से यहाँ पे क्या मतलब है कि एक जो दो ऑर्गेनिज्म है, मान लो एक ए है एक बी है, ए को भी फायदा हो रहा होगा एंड बी को भी फायदा हो रहा होगा, दोनों एक दूसरे को फायदा ही प्रोवाइड करेंगे, बेनिफिट वाली बात होती है, ठीक है। और एक की भी गलती से डेथ हो जाए तो दूसरा मर जाता है, ठीक है, उसका कोई रोल नहीं बचता। तो that is symbiotic bacteria, mutualism भी इसको बोलते हैं।
अब ये डिफरेंट तरीकों से बनते हैं, ये आपके लिए जानना उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये नीट वगैरह के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। Now you can solve this question कि अगर दलदली क्षेत्रों में आपको कोई बैक्टीरिया मिल रहा है तो उसको क्या कहते हैं। वीडियो को एक बार पॉज कर लो और आंसर देने की ट्राई करना। सो आई होप आपने पॉज करी थी। सो आंसर वुड बी हेलोफाइट्स या, सॉरी मिथेनोजेंस। क्या आ जाएगा आंसर? मिथेनोजन, यानी कि जहाँ पे मीथेन गैस प्रेजेंट होती है वहाँ पे ये सर्वाइव कर जाते हैं। नाउ साइनोबैक्टीरिया किसका एग्जाम्पल देखा? अगेन वीडियो को पॉज करो और आंसर देने की ट्राई करो। सो यस, आपने साइनोबैक्टीरिया देखा फोटो ऑटोट्रॉफ्स के अंडर। किंगडम प्रोटिस्टा पढ़ने से पहले हम उस चार्ट पे चलते हैं और यहाँ पे एक बार रिवाइज कर लेते हैं। This is your kingdom Monera. तो किंगडम मोनेरा में हमने यही फीचर देखे कि एक कोशिक वाले हो सकते हैं, यानी कि एक ही सेल प्रेजेंट होगा, प्रोकैरियोटिक हो सकते हैं, न्यूक्लियस एब्सेंट है, सेल लेवल पे इनकी ऑर्गेनाइजेशन है। हमने सिर्फ सेल पढ़े, ऑर्गेनिज्म पढ़े, ठीक है, छोटे छोटे ऑर्गेनिजम्स पढ़े, सूक्ष्म ऑर्गेनिज्म पढ़े, पर कभी बॉडी या किसी ऑर्गन का नाम नहीं लिया। फिर ऑटोट्रॉफिक हो सकते हैं, हेट्रोट्रॉफिक हो सकते हैं, यानी कि स्वपोषी हो सकते हैं या फिर अपरपोषी हो सकते हैं। बैक्टीरिया आ गया, ब्लू ग्रीन एल्गी आ गई, दीज आर द एग्जाम्पल्स। अब हम पढ़ेंगे पहले किंगडम प्रोटिस्टा, फिर दोबारा से इस चार्ट के ऊपर आएंगे so that we can revise. चलो नाउ किंगडम प्रोटिस्टा की अगर बात करें तो सेल तो यहाँ पे भी यूनिसेल्यूलर ही रहेगा। यूनिसेल्यूलर यानी कि एक कोशिका वाले ही होंगे, एक कोशीय, एक कोशीय ही होंगे। यूकैरियोटिक है, यानी कि इनका जो न्यूक्लियस है वो ट्रू रहेगा, वेल डिफाइंड रहेगा, ठीक है, यूकैरियोटिक। एंड लोकोमोशन जो रहेगी वो कैसे रहेगी, तो थ्रू अपेंडेजेस रहेगी। अपेंडेजेस का मतलब है दैट इज इनको कुछ ना कुछ छोटे मोटे लिम्स बनेंगे इनके, वो नकली भी हो सकते हैं, असली भी हो सकते हैं, जैसे हमारी टांगे होती है ना, तो ये लोकोमोशन करते हैं अपेंडेजेस की हेल्प से। यहाँ पे सीलिया भी प्रेजेंट हो सकते हैं। तो देयर आर मल्टीपल थिंग्स जो कि लोकोमोशन यानी कि एक जगह से दूसरी जगह में चलने में हेल्प करता है, that is called locomotion. Cell wall जो होती है वो एब्सेंट होती है जनरली, पर कई ऑर्गेनिज्म ऐसे भी मिलेंगे आपको जिनमें प्रेजेंट मिलेगी, जैसे कि यूग्लीना। यूग्लीना के अंदर जो भित्ति होती है वो प्रेजेंट रहती है। मोड ऑफ न्यूट्रिशन की अगर बात करें तो ऑटोट्रॉफिक रहेगी या फिर हेट्रोट्रॉफिक रहेगी। ऑटोट्रॉफिक या फिर हेट्रोट्रॉफिक यानी कि स्वपोषी रहेगी या फिर परपोषी रहेगी। एग्जाम्पल देखोगे तो डायटम्स आगे, प्रोटोजोआ आगे, तो वो सारे एग्जाम्पल आ जाते हैं। इसमें एक फाइलम भी आता है, दैट इज फाइलम प्रोटोजोआ। हमने पढ़ा था कि pot clean otherwise family got sick. तो ये जो किंगडम है ये तो हम पढ़ रहे हैं प्रोटिस्टा, पर इसका एक फाइलम है, इससे छोटी यूनिट आ जाएगी दैट इज प्रोटोजोआ। अब प्रोटोजोआ में आप क्या देखते हो, यूनिसेल्युलर ही रहेंगे, पर इनकी एक खास बात रहेगी कि मोस्टली ये आपको कैसे मिलेंगे, जलीय प्रकार के मिलेंगे। जलीय का मतलब है कि पानी के अंदर मिलेंगे। आपने सुना होगा एम्फीबियंस। एम्फीबियन क्या करते हैं, जैसे फ्रॉग होता है ना, वो धरती पे भी यानी कि लैंड मास पे भी रह लेता है और पानी के अंदर भी रह लेता है, तो दोनों जगह रह लेते हैं। वैसे ही टेरिस्ट्रियल की अगर बात करें तो टेरिस्ट्रियल जो होते हैं वो सिर्फ लैंड सरफेस पे रहते हैं, ठीक है, जो हार्ड मास है उसी के ऊपर रहते हैं। पर जो आपका फाइलम प्रोटोजोआ है उसमें आप देखोगे जो आपके जीव हैं, ऑर्गेनिजम्स हैं, वो ज़्यादातर कैसे रहेंगे, एक्वेटिक रहेंगे। सॉलिटरी हैं, सॉलिटरी का मतलब है एकांत।
ठीक है, एक ही जगह पे रहते हैं और कॉलोनियल है, मतलब रहेंगे तो अकेले अकेले पर कॉलोनीज में रहेंगे, आसपास ही रहेंगे एक दूसरे के। As you can see in the image, ये यूग्लीना की इमेज दिख रही होगी आपको, यहाँ पैरामीशियम की दिख रही होगी। हैं अकेले अकेले पर रह रहे हैं कॉलोनीज में, ठीक है, प्रॉपर एक दूसरे के आसपास ही रह रहे हैं, चिपकते नहीं है एक दूसरे से, बस दूर दूर रहते हैं, कॉलोनीज बना के रहते हैं, फ्री होते हैं। ये देखो इंडिपेंडेंट है, लिविंग है, फ्री लिविंग है, पैरासिटिक है यानी कि परजीवी है, यानी कि दूसरों से अपना खाना लेते हैं, दूसरे ऑर्गेनिज्म से अपना खाना ले रहे हैं। देन सिम्बायोटिक आ गया। सिम्बायोटिक में क्या रहता है कि कुछ ऐसे भी मिलेंगे आपको बीच में जो एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होंगे। एग्जाम्पल आ गया यूग्लीना आ गया, अमीबा आ गया, पैरामीशियम आ गया। एक और यहाँ पे इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल आप ऐड कर सकते हो, दैट इज प्लाज्मोडियम। आपने सुनी होगी एक disease that is malaria. Malaria मच्छर के काटने से नहीं होती, मच्छर के अंदर ये जो प्रोटोजोआ है जिसका नाम है प्लाज्मोडियम, वो रहता है उसके पेट के अंदर, और जैसे ही मच्छर हमें बाइट करता है मलेरिया हो जाता है उस केस में। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो प्लाज्मोडियम है वो क्या है, प्रोटोजोआ है, वायरस है या फिर बैक्टीरिया है? तो it is protozoa, kingdom Protista के अंडर आता है। और कौन सी डिजीज कॉज करता है? तो जो मलेरिया है, या फिर पूछा जा सकता है मलेरिया कैस, किस टाइप की डिजीज़ है, वायरल है, प्रोटोजोअन है, बैक्टीरियल है, तो वहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका दैट इज़ प्रोटोजोन। नाउ यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछा है कि जो फाइलम प्रोटोजोआ है वो कौन से किंगडम के अंडर आता है, तो answer is very direct, Protista. देखो पी से बड़े सारी चीज़ें मिलेंगी आपको, P for Protista, P for phylum उसका, पी फॉर प्रोटोजोआ, फिर P for paramecium, P for Plasmodium, काफ़ी पीस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। यूग्लीना की एक खास बात थी, क्या खास बात थी कि इसमें सेल वॉल प्रेजेंट थी, जो कोशिका की भित्ति होती है वो प्रेजेंट थी, जबकि बाकी एग्जाम्पल्स में आपको ये एब्सेंट मिलेगी। यूग्लीना का अगर स्ट्रक्चर देखोगे ना तो कुछ ऐसा जैसा दिखता है आपको, और यहाँ से एक बाल सा निकला होता है जिसको बोल देते हैं फ्लैजेला। फ्लैजेला जो होता है वो इसको लोकोमोशन में हेल्प करता है, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह में चलने में हेल्प करता है। एक क्या खास फीचर पड़ा, दैट इज इसमें सेल वॉल प्रेजेंट होती है, जो कोशिका की भित्ति होती है वो यहाँ पे प्रेजेंट होती है, और बीच में एक होता है न्यूक्लियस, ठीक है, न्यूक्लियस होता है। और साथ में एक जो खास बात है इसकी वो ये है कि इसके पास क्लोरोप्लास्ट भी प्रेजेंट होता है, और अगर क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट है तो ये क्या शो कर सकता है, प्रकाश संश्लेषण, यानी कि फोटोसिंथेसिस। अब यहाँ पे इनकरेक्ट पूछी आपसे, तो पहले स्टेटमेंट अगर देखोगे यहाँ पे कह रहा है कि यूनिसेल्युलर होंगे और यूकैरियोटिक होंगे, तो ये तो ठीक है। मल्टी सेल्युलर होंगे, प्रोकैरियोटिक, ये गलत हो जाती है। यूग्लीना, अमीबा, पैरामीशियम ये सारे किसके अंडर आते हैं, किंगडम प्रोटिस्टा, तो ये भी ठीक है। आपसे इनकरेक्ट पूछी थी तो only two option will be the answer. Fungus पे जाएंगे पर उससे पहले एक बार वो चार्ट रिवाइज कर लेते हैं। तो here is your chart, that is kingdom Protista भी हमने पढ़ा। यूनिसेल्युलर हैं, एक कोशिक हैं, यूकैरियोटिक है, यानी कि इनका जो न्यूक्लियस है वो वेल डिफाइंड रहेगा, तो हेंस न्यूक्लियस इज प्रेजेंट। अभी भी हमने सिर्फ यूनिसेल्युलर यही बातें करी, सेल लेवल पे बात करी, बॉडी की कोई बात नहीं करी, तो ये सेल्युलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पे आपको मिल जाएगी। स्वपोषी हैं यानी कि ऑटोट्रॉफिक हैं, हेट्रोट्रॉफिक हैं यानी कि परपोषी हैं, तो दोनों टाइप की नरिशमेंट की जो मोड है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगी।
एग्जाम्पल आपके स्पायरोगैरा आ गया, क्लेमाइडोमोनास आ गया, ये स्पायरोगैरा हो गया, क्लेमाइडोमोनास हो गया, ये दोनों आपको फ्रेश वाटर के अंदर मिल जाते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर किंगडम फंगस की बात करें तो चलते हैं अब किंगडम फंगस के बारे में पढ़ लेते हैं। तो किंगडम फंगस जो होता है, इनकी एक खास बात जो अभी तक हमने पढ़ी वो क्या है कि जो किंगडम, अ, फंगस के अंदर आपको ऑर्गेनिजम्स मिलेंगे, जैसे कि आपकी मशरूम, कुछ ऐसी होती है मशरूम, मशरूम भी एक तरह की फंगस है। आपने ब्रेड के ऊपर ऐसे ग्रीन कलर के पैचेस देखे होंगे लाइक दिस, ये वाले सारे, इसको बोलते हैं राइजोपस। क्या बोलते हैं इसको? राइजोपस। नाउ राइजोपस जो होता है ना आपका, जो राइजोपस होता है बैक्टीरिया के ऊपर ग्रो कर जाता है और ब्रेड को ख़राब कर देता है। तो ये जो राइजोपस है ये किसका एग्जाम्पल है? आपके फंजाई का। फंजाई को कवक भी कहते हैं, कवक का। कोई क्लोरोफिल इसमें प्रेजेंट नहीं है, तो अगर क्लोरोफिल ही प्रेजेंट नहीं है तो ये अगेन अपना फूड खुद प्रिपेयर नहीं करेंगे, they don't prepare their own food. ना ही इसमें कोई वेस्कुलर टिश्यू मिलेगा, जैसे प्लांट में हमने पढ़े थे ना जाइलम, फ्लोएम, कैम्बियम प्रेजेंट होता है, ये सब चीज़ें एब्सेंट है आपके फंगस में। और जो सेल वॉल होती है इवन वो भी डिफरेंट कंपाउंड की बनी होती है, दैट इज काइटिन। किस चीज़ की बनी होती है? काइटिन की बनी होती है। अब मल्टी सेल्यूलर होते हैं, यानी कि अब मल्टीपल सेल्स के बनेंगे, पर एक एक्सेप्शन है, दैट इज ईस्ट। ईस्ट जो होता है आपके बेकरी वगैरह प्रोडक्ट जो होते हैं ना उनमें बन पड़े होते हैं ये, ठीक है, जो केक वगैरह पर बनते हैं उनमें डाल देते हैं, दैट इज ईस्ट। ईस्ट जो होता है, है तो यूकैरियोटिक, यानी कि इसका न्यूक्लियस तो आपको वेल डिफाइन मिलेगा, पर इसमें एक ही सेल होता है, ठीक है, इसके अंदर एक ही सेल होता है। जस्ट बिकॉज ये अपना खाना खुद नहीं बनाता, दूसरों पे डिपेंडेंट रहता है, तो अगेन इसको भी हमने कहाँ पे डाल दिया है? फंगस ग्रुप में डाल दिया हुआ है, क्योंकि ये कैसा है, क्योंकि ये अपना खाना खुद नहीं बना रहा, it is heterotrophic in nature. फिर जो यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म आगे सेल वॉल प्रेजेंट है, सेल वॉल जो होती है वो टफ शुगर कॉम्प्लेक्सेस की बनी होती हैं, चीने के कॉम्प्लेक्सेस की बनी होती हैं, जिसको हम बोल देते हैं काइटिन। मोड ऑफ न्यूट्रिशन अगर देखोगे तो हिट्रोट्रॉफिक होते हैं। हिट्रोट्रॉफिक का मतलब हम देख चुके हैं, दैट इज परपोषी। परपोषी का क्या मतलब होता है? दूसरों के ऊपर अपना खाना बनाने के लिए डिपेंडेंट रहते हैं। सेप्रोफिटिक है, सेप्रोफिटिक का मतलब होता है मृतोपजीवी, यानी कि ऐसे जीव जो अपना खाना डेड एंड डिके मैटर से लेते हैं, सड़े पड़े खाने से ही अपना नरिशमेंट अटेन करते हैं। फिर आ जाते हैं आपके पैरासिटिक। पैरासिटिक यानी कि परजीवी। परजीवी की अगर बात करें तो जैसे जुएं थी ना, आपको मैंने एग्जाम्पल दिया, तो ये दूसरों ऑर्गेनिज्म के ऊपर डिपेंड रहती हैं for the protoplasm. Protoplasm again जब द्रव्य की बात यानी कि साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियस यानी कि नाभिक की बात होती है तो उस टाइम पे हम बोल देते हैं प्रोटोप्लाज्म। यहाँ पे सेल मेम्ब्रेन इंक्लूडेड नहीं होती, जो झिल्ली पड़ी थी ना कोशिका की वो नहीं होती, एंड जो सेल वॉल होती है वो भी इसमें इंक्लूडेड नहीं होती। एंड कैरेक्टर क्या क्या है इसके, तो मल्टी सेल्यूलर होता है at certain stages of life, ठीक है, बीच बीच में आपको यूनिसेल्यूलर भी मिलेंगे, जस्ट बिकॉज अपना खाना दूसरों से ले रहे हैं तो हमने इनको फंगस में डाल दिया। कुछ जो होंगे वो आपको सिम्बायोटिक रिलेशन में मिल जाएंगे।
कुछ जो रहेंगे वो आपको कैसे मिलेंगे, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में मिल जाएंगे, यानी कि एक दूसरे के साथ रहेंगे और एक दूसरे की हेल्प करेंगे। एग्जाम्पल दे रखा है, जैसे एक ब्लू ग्रीन एल्गी यानी कि साइनोबैक्टीरिया जो होता है ना, साइनोबैक्टीरिया जो हमने बोला था ब्लू ग्रीन एल्गी, तो जो साइनोबैक्टीरिया होता है वो क्या करता है, एक एसोसिएशन बना लेता है कवक के साथ। तो ब्लू ग्रीन एल्गी हमने देखा कि इसके अंदर तो क्लोरोफिल प्रेजेंट था, और अगर क्लोरोफिल प्रेजेंट था तो ये प्रकाश संश्लेषण यानी कि फोटोसिंथेसिस परफॉर्म करेगा, और अगर फोटोसिंथेसिस कर रहा है तो यहाँ से पता लग रहा है कि ये कैसा है, ये स्वपोषी है यानी कि ऑटोट्रॉफिक है नेचर में, ठीक है। और दूसरी तरफ फंगस देखें तो फंगस तो अपना खाना खुद बनाता ही नहीं है, तो फिर क्यों सिम्बायोसिस इन्होंने करी, क्योंकि जो ब्लू ग्रीन एल्गी है ये बोलता है फंगस को, कवक को, फंगस आपकी कवक होती है कि मैं तुम्हें फूड दूंगा, तुम मुझे शेल्टर दो। तो फंगस यानी कि जो यहाँ पे फंगस है, कवक है, वो रेडी हो जाता है कि ठीक है मैं तुझे शेल्टर दे दूंगा, घर प्रोवाइड कर दूंगा एंड तुम मुझे खाना दे देना, ठीक है, तुम मुझे खाना दे देना। सो, इससे क्या बनाया जाता है, और दैट इज लिटमस डाई भी इससे बनाया जा सकता है। बाकी इसके अलावा पेनिसिलियम हो गया आपका, वैक्सीन बनाई गई थी निमोनिया वगैरह के अगेंस्ट, तो वो भी किससे बनी है, आपके कवक से बनी है। बेकरी में यूज़ होता है, ईस्ट एग्जाम्पल हमने देख लिया, सेक्रोमाइसिस इसका साइंटिफिक नेम आ जाता है। तो ये सारे किसके एग्जाम्पल हैं, फंगस के हैं। यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस हैं, इनको सॉल्व कर लेते हैं। पहली स्टेटमेंट कहती है कि किंगडम फंगस के कॉन्टेक्स्ट में ये स्टेटमेंट्स है कि काइटिन की बनी होती है, यहाँ तक तो ठीक है, पर बोला कि क्लोरोफिल यहाँ पे फोटोसिंथेसिस में हेल्प करता है, तो ये गलत हो जाती है। और यहाँ पे लिखा है हंड्रेड परसेंट मल्टी सेल्यूलर होते हैं, ये भी गलत है क्योंकि अभी आपने पढ़ी एक एक्सेप्शन भी है, दैट इज ईस्ट, तो neither one not two answer. उसके बाद correct regarding the mode of nutrition of fungus, तो सैप्रोफिटिक गेस हमने देखी, dead and decay organic material, तो ये तो ठीक हो गया। पैरासिटिक न्यूट्रिशन हमने देखा, ये बोल रहा है कि प्रोटोप्लाज्म पे डिपेंड होते हैं ऑफ द होस्ट ऑर्गेनिज्म, तो ये भी ठीक हो गया। फिर लाइकेन हमने पढ़ा था, lichen is equal to blue green algae या फिर साइनोबैक्टीरिया प्लस आपकी फंगस यानी कि कवक, ठीक है, तो ये दोनों होते हैं लाइकेन। और लाइकेन से वो लिटमस पेपर आपने देखे होंगे केमिस्ट्री लैब के अंदर, ब्लू और रेड कलर का हुआ करता था, तो दैट इज लाइकेन, तो ये वाला तो गलत है, तो यहाँ पे one and two are correct. Kingdom Plantae भी जाते हैं, बट उससे पहले एक चार्ट देख लो वो दोबारा से, उससे आपके फीचर्स रिवाइज हो जाएंगे। अब फंगस की हमने बात करी तो क्या देखा, ये एक तो नॉन ग्रीन होते हैं, यूकैरियोटिक होते हैं और साथ में मल्टी सेल्यूलर होते हैं। न्यूक्लियस प्रेजेंट है। बॉडी ऑर्गेनाइजेशन अगर देखें तो अब छोटे छोटे टिश्यूज़ भी आने शुरू हो गए हैं, और अगर टिश्यूज़ आ गए हैं तो they are different from protista. इनकी मोड जो है नरिशमेंट की वो डिफरेंट है, वो कैसी है, यानी कि सेप्रोफिटिक, पैरासिटिक, कई बार सिम्बायोसिस भी शो कर रहे हैं, मृतोपजीवी, पजीवी, परजीवी एंड सिम्बायोटिक, ये सारी चीज़ें शो करते हैं। एग्जाम्पल आपके मशरूम आ गए, राइजोपस आ गया जो ब्रेड पे हमने देखा है, गैरिकस आ गया, ये भी मशरूम होती है एक तरह की। गुच्ची आपने सुनी होगी, वो भी इसी के अंडर आती है, किंगडम फंगस के अंदर। Now we will proceed with the kingdom Plantae in the next lecture. अभी के लिए इतना ही। If you like the video do like and share as well as subscribe the channel. Till then bye bye, take care, thank you and have a nice day. Keep studying, keep watching.